नहमाया की पुस्तक अध्याय साथ जब शहरपनाह बन गई और मैंने उसके फाटक खड़े किये और द्वारपाल और गवईये और लेविये लोग ठैराए गए तब मैंने अपने भाई हनानी और राजगड के हाकिम हनन्यहा को यरुशलिम का अधिकारी ठैराया क्योंकि यह सच्चा पूरुश और बहुतेरों से अधिक परमिश्वर का भैर मानने वाला था और मैंने उनसे कहा जब तक घाम कड़ा न हो तब तक यरुशलिम के फाटक न खोले जाए और जब पहरुए पहरा देते रहे तब ही फाटक बंद किये जाए और बेडे लगाये जाए फिर यरुशलिम की निवासियों में से तू रखवाले ठैरा जो अपना अपना पहरा अपने अपने घर के सामने दिया करें नगर तो लंबा चवड़ा था परंतु उसमें लोग थोड़े थे और घर नहीं बने थे तब मेरे परनुशर ने मेरे मन में यहाँ उपचाया कि रईसों, हाकीमों और प्रजा के लोगों को इसलिए इकटे करो कि वे अपनी अपनी व आए हों का वे इंशावली पत्र मिला और उसमें मैंने यो लिखा हुआ पाया कि जिनको बाबल का राजा नबुखदने सर बंधुआ करके ले गया था उनमें से परांत के जो लोग बंधुआ से छूटकर येरुशलेम और यहुदा के अपने अपने नगर को आये थे वे य जरुबा बिल, एश्यू, नहमायाह, अजरियाह, राम्याह, नहमानी, मुर्दके, बिल्शान, मिस्पेरेद, बिगवे, नहोम और बाना के संग, इस्राइली प्रजा के लोगों के गिंती यहा है अर्थात, परोश की संथान, 2172, सपत्या की संथान, 372, आरह की संथान, 652, पहत्मो आप की संथान, एश्यू और ओबाह की संथान, 2818, इलाम की संथान, 1254, जत्तु की संथान, 845, जक्के की संथान, 760, बिन्यूए की संथान, 648, बेबै की संथान, 628, अजगार की संथान, 2322, अरोक की काम की संथान, 667, बिगवे की संथान, 2067, आदिन की संथान, 655, हिचकिया की संतान आतेर के वन्ष में से 98, हाशुन की संतान 328, बैसे की संतान 324, हारीप की संतान 112, गिबुन की लोग 95, बैतलहेम और नतोपा के मनुष्य 188, आनातुत की मनुष्य 128, बेत जमावएद के मनुष्य 42, करिय तैरीम कपीर और बेरोत के मनुष्य 783, रामा और गिबा के मनुष्य 62, मिकपास के मनुष्य 22, बैतल और एक एक है मनुष्य 123, दूसरे नबो के मनुष्य 52, दूसरे एलाम की संतान 1254, हारीम के संतान 320, यरिहों के लोग 345, लोद हादीद और ओनों के लोग 721, सना के लोग 3930, फिर याजक अर्थात एशु के गराने में से यदायहा के संतान 973, इमेर के संतान 1052, पशुहूर के संतान 1247, हारीम के संतान 1017, फिर लेविय ये अर्थात होदवा के वंश में से, कदमियल के संतान एशु के संतान 74, फिर गवये ये थे, अर्थात आर्थात के संतान 148, फिर द्वारपाल ये थे, अर्थात शलूम की संतान, आतेर की संतान, तलूम की संतान, अकूब की संतान, हतिता की संतान, और शोबय की संतान को सबको मिलकर 138. फिर नतीन अर्थात सिहा की संतान, हसुपा की संतान, तबाओत की संतान, किरौन की संतान, सिहा की संतान, पादौन की संतान, लबाना की संतान, हगबा की संतान, शल्मे की संतान, हनान की संतान, गिदिल की संतान, गहर की संतान, राय की संतान, रसीन की संतान, नकुदा की संता गज्जाम की संतान, उज्जा की संतान, पासिह की संतान, बैसे की संतान, मुनीम की संतान, नपुशस की संतान, बकबुक की संतान, हकुपा की संतान, हरुहूर की संतान, बसलीस की संतान, महिदा की संतान, हर्शा की संतान, बर्कोस की संतान, सिस्रा की संतान, तेमह की संतान, और हतीपा की संतान। बयान नवे थे और ये वे है जो तेल मेलह, तेलहर्शा, करूब, अद्दोन और इम्मेर से यरुशलिम को गए परंतु अपने अपने पित्रों के घराने और वह इंशवली न बना सके की इसरायल के है वह नहीं अर्थात, दलायाह की संतान, तूबियाह की संतान, दकुदा की संतान, जो सब मिलकर छोसो बयालिस थे और याजकों में से हुबायाह की संतान, हकोस की संतान और बरजले की संतान जिसने गिलादी बरजले की बेटियों में से एक को बहा लिया था और उन्ही का नाम रख लिया इन्होंने अपना-पना वईशावली पत्र और और वईशावली पत्रों में ढूंडा, परन्तु न पाया, इसलिए वे अशुद्ध ठहरकर याजकपत से निकाले गए, और अधिपती ने उनसे कहा कि जब तक उरीम और तुम्मीम धारान कारने वाला कोई याजक न उठे, त उनको छोड़कर उनमेंके 734310 तासिया और 245 गानेवाले और गानेवालिय थी, उनके घुडे 736, खचर 245, ऊट 435 और गधे 6720 थे, और पित्रों के घराने के कई एक मनुष पुरुषों ने काम के लिए दिया, अधिपती ने तो चंदे में 1000 दर्कमोन सोना, पचास कटोरे और 530 याजकों के अंगर खे दिये, और पित्रों के घरानों के कई मुख्य मुख्य पुरुषों ने उस काम के चंदे में 20,000 दर्कमोन सोना, और 2200 माने चांदी दी, और 6 प्रजा ने जो दिया वह 20,000 दर्कमोन सोना, जो 1000 माने चांदी और 67 याजकों के अंगर के हुए, इस प्रकार याजक, लेविय, द्वारपाल, गवए, प्रजा के कुछ लोग, और नतीन, और सब इस्राइली अपने अपने नगर में बस गए, क्या है, और सबतों अजारपाल, और नतीन, और सब्या के का क्टमोन सबते हैं आर सब्से आर से